पूरा आज हम देखेंगे बायो टेक्नोजी पार्ट फोर और यह लास्ट पार्ट है बायो टेक्नोजी का आज होप कि आपको यह समझ में आया होगा पूरा बायो टेक्नोजी तो चलिए स्टार्ट करते हैं पार्ट फोर तो आएए देखते हैं कि सबसे पहला जो टॉपिक है डाट इस कॉल वैक्टर फॉर प्लोनिंग जीन इन प्लांट्स यानि हमें प्लांट्स में कोई भी जीन को deliver करना है इसे ध्यान से समझना है कि umग हेज़ इस ब्लांटि है और इस ब्लांट्स चसृज और मुझे कोई भी जीन को मतब deliver करना है जीन को इसके अंदर डालना है ताकि इस प्लांट को मैं disease resistance बना दूँ, piece resistance बना दू दू, कोई भी pathogen इसके ऊपर act ना करें ताकि हम बहुत सारा chemical pesticide, insecticide use ना करें क्योंकि मैं अगर इसे disease resistance बना दूँगा paste resistance बना दूँगा तो मुझे कुछ भी चीट डालने के जुरुरत नहीं पड़ेगी इसके उपर तो हमें क्या करना है कि कोई भी gene मतब कि जो disease resistance gene है इसके अंदर हमें insert करना है तो कैसे कि insert करते है तो एक bacteria होता है that is called agrobacterium tumniphacens और इसके अंदर plasmid होता है इस plasmid के अंदर देखिए यहां पर red color का मैंने बनाया है this red one is called ti gene or tumor inducing gene so यहां लिखा है कि plasmid consists of tdl इसका नाम है TD knit a and a tumor inducing gene DNA encontramos tumor inducing plasmid इसे अंदर को बहार निकालते हैं आपको पता ही होसा कैसे बहार हम निकालते हैं lysozyme यह यह देखिए अगर मालकल तो अगर मान लिचे, भर इस धयान से समझे ज़ data कि suppose यह हमारा plasmid है और इसके अंदर T-DNA भी है और हमने क्या किया कि restriction endonuclease से इसे काटा और अपना desire gene यहाँ पर add कर दिया जो desire gene जब हम add करेंगे यहाँ पर और now this plasmid is transfer into the plant plant के अंदर हम transfer हमने किया तो हुआ क्या कि यह जो हमारा desire gene है जो की disease resistance करेगा piece resistance करेगा कोई भी disease से इस plant को बचाएगा बट इसके साथ साथ क्या है कि यह जो red वाला है that is called tumor inducing DNA ti plasmid भी से बोलते हैं यह क्या करेगा इस plant के अंदर tumor cause करने लगेगा tumor बना देगा जो जाइलम और phloem के vessels होते हैं जो water और food को translocate करते हैं they become उसके अंदर क्या होगा tumor बना देगा जाएगा और plant ultimately plant की death हो जाएगी तो हम क्या करते हैं इस method में कि इस जो tumor induced कर रहा है ti जो DNA है tumor inducing DNA है इसे हम कैसे भी remove करेंगे इसे हटा अगर देंगे तो अब अगर हम इसके अंदर gene insert करेंगे मतब जो भी हमारा desire gene है वो insert करके डालेंगे तो अब वो pathogenic नहीं है अब वो tumor induced नहीं करेगा तो हमने क्या किया कि by using biotechnology this ti plasmid is removed जो ti plasmid है इसे हमने remove कर दिया and now this plasmid is no more pathogenic for the occurring of tumor and then plasmid that is agrobacterium tumor efficiency is able to deliver the piece of DNA into the plant जो piece of DNA मतलब desired DNA जो piece of DNA है अब हम उसे directly plant के अंदर डाल सकते हैं कोई problem होगा नहीं तो यह है कि कैसे हम कोई भी gene को plant के अंदर कैसे हम डालते हैं तो आएए देखते हैं जो हमारा तीसरा जो tools था recommendant DNA technique का ओ हमारा host था पहला था enzyme जो हमने अपने पहले वीडियो में discuss किया था जैसे उसमें restriction endonuclease है lysogym है बहुत सारे enzyme हमने discuss किया था फिर हमने vector discuss किया था जिसमें हमने प्लाजमिट पढ़ा था प्लाजमिट मतब वेक्टर के अंदर क्या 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 क्रेक्टर्स्टिक features होते हैं जैसे origin of replication, selectable marker, color reaction and all and third most important that is host host में मैंने लिखा है कि host equal to e coli minus plasmid अगर मान लेचे कि मैंने e coli bacteria है और इसके अंदर plasmid है इस plasmid को मैं बाहर निकाल दूँ तो अब यह जो e coli है यह host की तरह act करेगा host में basically हम क्या करते हैं कि अपना जो भी DNA है जो plasmid है जिसके अंदर हमने desire gene को add करके इसके अंदर डालते हैं और replicate कराते हैं तो देखी कैसे replicate कराते हैं कि DNA is a hydrophilic molecules and it cannot pass through the cell membrane जो bacteria का cell membrane है e coli bacteria है वो directly जा नहीं सकता जो हम plasmid इसके अंदर डालेंगे तो directly जाएगा नहीं इसलिए हम इसे पहले competent बनाते हैं competent का मतलब यह होता है कि उस लायक लायक बनाना ताकि कि जो plasmid है plasmid easily अंदर जा सके किसके अंदर जा सके होस के अंदर जा सके होस जनरली हमारा e coli bacteria होता है तो उस competent host मतलब एक लायक होस बनाना है तो दीखिए कैसे लायक होस बनाते हैं सबसे पहले यह माल लेजिए कि यह e coli bacteria मैंने लिया यह e coli bacteria है और उसके ऊपर specific concentration of divalent cation जैसे calcium iron हमने इसके ऊपर spray किया शिडख दिया इस प्रे करने के बाद जो specific concentration of divalent cation है जैसे calcium है जैसे हम bacteria के चारो तरफ डालेंगे तो bacteria के surface के ऊपर ऐसे minute minute force create हो जाएंगे ऐसे force create हो जाएंगे दूसरा चीज हम क्या करेंगे जो हमारा vector है जो vector है या recombinant dna है जो यह हमारा desire gene है जो green color का मैंने यहां बनाया हुआ है अब हम क्या करेंगे कि उस vector को या recombinant dna को हम ice के ऊपर थोड़े देर के लिए रखेंगे और ice पर रखने के बाद उसे थोड़ा heat shock देंगे करीब 42 degree centigrade के लिए थोड़ा सा थोड़े देर के लिए उसके ऊपर रखेंगे फिर हम तुरंद ice के ऊपर रख देंगे और फिर उसके बाद इस वेक्टर को इस force के थुरू यहां पर force create हो हो चुका है क्योंकि divalent ketine हमने डाला है calcium डाला है तो इस force के थुरू अब हम इसे host के अंदर डाल देंगे यह इसलिए ऐसा करते हैं ताकि इसके अंदर capability आ जाए कि वह easily enter हो जाए तो आएए देखते हैं कि other method क्या है foreign DNA को introduce करने के लिए host के अंदर जो हमने अभी पीछे देखा था हो हर हर चीज में apply होता है वो method हम use करते ही करते हैं तो कुछ other method भी है जैसे micro injection तो micro injection was developed by the Jeffries S. Chamberlain of the human genome project center USA उन्होंने discover किया है और यह animal cell के लिए suitable होता है कोई animal cell के अंदर हमें desired gene डालना है तो हम क्या करेंगे एक micro needle लेते हैं जैसे जो नेडिल आती है जो injection जिससे देते हैं उसके अंदर हमने क्या किया कि इस plasmid को ले लिया और plasmid के सांसंते रेड कलर का आप देख रहे हैं इस desire gene है जो हमें चाहिए उस desire gene के सामदर plasmid को हमने injection में ले लिया और directly हम इसे nucleus के अं अंदर हमने directly डाल दिया तो यह होगया हमारा micro injection जो दूसरा method है that is called biological gene gun method gene gun method क्या होता है कि suitable होता है plants के लिए अगर plants में कोई desirable gene या plasmid हमें डालना है तो हम gene gun method को use करेंगे तो क्या करते हैं कि cells को bombarded करते हैं with high velocity of micro particles of gold and tungsten coated with the DNA gold or tungsten से coat करके directly bombard करेंगे तो यह सीधा इसके अंदर enter हो जाएगा high velocity से जाएगा और इसके अंदर घुश जाएगा यह आये देखते हैं processes of recommend DNA technique जो हमने पिछले वीडियो में discuss किया था कि recommend DNA technique क्या processes होते हैं कैसा होता है तो अगर अभी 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 अगर आपने अभी तक वीडियो नहीं देखा है तो please उसे देखिए तभी आपको यह सारा part समझ में आएगा तो अगर आप first timer viewer है first time देख रहे है क्योंकि bio technology बहुत ही complex chapter है तो आपको अगर concept develop करना है bio technology में तो starting से आप देखिए और आपने एक बार देख भी लिया है तो फिर भी एक बार starting से देखें ताकि बार बार अगर देखेंगे तो बिलकुल दिमाग में बैश जाएगा तो चली आए देखते हैं कि processes of recommend DNA technique के लिए क्या क्या step होते हैं already हमने सारे discuss almost कर लिया है तो जो हमने कर रखा है वो हम बार बार नहीं करेंगे वह आप हमारे मेरे पिछले वीडियो में देख सकते हैं isolation of genetic material that is DNA तो सबसे पहले अगर हमें recommend DNA करना है recommend DNA technique use करना है तो सबसे पहले हमें DNA चाहिए genetic material चाहिए isolate करेंगे फिर isolate क करने के बाद उसे हम काटेंगे that is cutting up DNA at a specific location यह बहुत अच्छे से हमने discuss किया हुआ है third है amplification of gene of interest using PCRA अभी हम discuss करने वाले हैं बहुत important है and now insertion of recombinant DNA into the host cell अभी हमने discuss किया है इसी वीडियो में कि कैसे हम insert करेंगे अपने recombinant DNA को plasmid को host के अंदर जैसे अभी बताया था है कि divalent calcium iron डालेंगे divalent cation use करेंगे फिर उसके अंदर force हो जाएगा फिर recombinant DNA को हम ice के उपर रखेंगे फिर heat shock देंगे फिर ice के उपर रखेंगे then हम उस पोज के तुरू insert करेंगे तो यह भी हमें discuss करने के जोरत नहीं है तो जो जो discuss करने के जोरत नहीं है मैं इस पे cut ऐसे लगा देता हूं और यह थोड़ा सा हम देखेंगे अभी और फिफ है obtaining the foreign gene product अब हम gene product जो भी होस के अंदर डालेंगे तो इसे हम gene product निकालेंगे and the last one is downstream process downstream processing इसमें हम देखेंगे क्या क्या होता है तो यह six step है यह बहुत important है अगर आप 12 में हैं board के exam देने वाले हैं तो आपको ऐसे six process को लिखके और six process के बारे में आपको अच्छे से describe करना पड़ेगा कि इनके अंदर हो क्या रहा है तो आये देखते हैं कि जो first step है that is called isolation of genetic material that is DNA अगर आप bacteria से कोई DNA निकालना चाहते हैं तो bacteria के cell wall को तोड़ना पड़ेगा आपको उसको cell wall को हटाना पड़ेगा तो cell wall को तोड़ने के लिए जो enzyme use होता है that is called lysozyme तो cell wall टूटेगा genetic material आप लिगा सकते हैं वैसे सिम plant cell को अगर plant cell से अगर आपको DNA चाहे तो उसको cellulose डालना पड़ेगा क्योंकि cellulose जैसे आप डालेंगे तो plant cell wall टूटेगा और आप उससे genetic material निकाल सकते हैं अगर फंजाई से अगर आपको genetic material चाहे क्योंकि kytinase क्योंकि kytinase kytin जो होता है cell wall का composition होता है तो उसे तोड़ने के लिए आपको फंजाई के cell wall को तोड़ने के लिए kytinase भी चाहिए अगर हम आपको eukaryotic DNA अगर आपको निकालना जैसे हम लोग eukaryotes हैं तो eukaryotic DNA जो होता है हम अपने next video में और आने वाले टाइ इसका तो उसमें आप देखेंगे कि जो histone protein है जो green color से मैंने बनाया है उसके उपर DNA ऐसे wrapped होता है तो DNA is wrapped over the histone protein मुझे पुरा DNA चीए तो पहले तो histone protein को हटाना पड़ेगा तो histone protein को हटाने के लिए इसके उपर मैं डालूँगा proteases तो proteases डालूँगा तो protein हट जाएगा इ RNA ligase या RNA, RNA ligase नहीं, RNAase एक enzyme होता है उसके उसे डालेंगे हम RNAase enzyme डालेंगे तो RNA भी हट जाएगा तो DNA के सांसा जो भी अलग-अलग molecules होंगे उसके अलग-अलग enzyme डालके उसे degrade कर देंगे और हम pure DNA को obtain करेंगे फिर उस DNA को देखेंगे कि DNA बहुत कम है तो हम amplify करेंगे अगर क हम नहीं है तो direct हम plasmid में जोड़ देंगे जैसे second step है कि cutting the DNA at the specific location जैसे मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि suppose मान लेजी यह DNA है तो उसके उपर restriction endonuclease डालके इसे काट देंगे और काटने के बाद इसे plasmid के अंदर यहां पे insert कर देंगे तो यह दो step हम पढ़ेंगे नहीं क्योंकि हमने already अपने पुरानी वीडियो में discuss कर रखा है तो आप उसे देख सकते हैं अगर आपने नहीं देखा है अभी तक तो चले आए देखते हैं जो हमारा तीसरा step है that is called amplification of gene of interest using PCR बहुत important है PCR stands for the polymerase chain reaction and it is developed by the carry mollies carry mollies सबसे पहले इन्होंने develop किया है और actually amplification of gene जो होता है इसके तीन step होते है जो पहला step होता है denaturation फिर annealing and extension तो आए इस छोटे से machine एक होता है PCR एक machine है इस machine में एक enzyme होता है that is called DNA polymerase enzyme DNA polymerase enzyme जो होता है thermostable होता है मतलब कि high temperature पे भी work कर सकता है 70 से 80 degrees centigrade पे भी यह काम करेगा and this enzyme is obtained from the thermos aquaticus एक organism है बक्टीरिया है उससे हम obtained करते हैं तो अगर माल जीजे इस chamber में high temperature होगा तो DNA अगर हम डालेंगे तो DNA अपने आप ही denature हो जाएगा क्योंकि जो DNA होता है वो specific temperature pH पे काम करता है क्योंकि हमारे बाडी में एक specific temperature है है अगर temperature बहुत जादा elevate हो जाएगा तो DNA denatured होने लगेंगे protein denatured होने लगेंगे और हम काफी problem में आ सकते हैं इसलिए जब भी fever होता है तो हमारा सबसे पहला goal ही होता है कि fever को reduce करना क्योंकि अगर fever reduce नहीं होगा तो बहुत सारे protein बहुत सारे enzyme अपने आप denatured होने लगेंगे और बहुत सारे complications होने का खतरा रहता है तो जैसे ही high temperature क्योंकि इस पूरे chamber में PCR में पूरे में high temperature है तो जैसे हम high temperature provide करेंगे तो this DNA undergo the denatured denatured मतलब कि that break down the double strand to the single strand that is called denaturation और फिर क्या करेगा कि इस जो DNA polymerase है वो बहुत सारे oligonucleotide और nucleotide और primus को add करके यहां पे और इस chain को elongate कर देगा amplify कर देगा तो बहुत एक छोटा से strain आप देख सकते हैं छोटा से strain बहुत बड़ा amplify हो गया इसका तो यह biotechnology में यह application है बाकी बहुत जगा हम लोग क्लिनिक में भी इसका PCR को use करते हैं PCR is used for the diagnose the HIV tuberculosis इस सब चीज को हम diagnose करते हैं suppose मान लेजे कि TB का bacteria है mycobacterium tuberculosis और बहुत initial symptoms आ रहे हैं night sweating हो रहा है और weight loss हो रहा है और मुझे suspected है कि उसे TB हो सकता है तो उसका blood अगर में test करो तो blood में बहुत कम ही bacteria अगर होंगे mycobacterium के बहुत ही कम bacteria अगर होंगे तो यह क्या करेगा कि bacterial के DNA को amplify करके बता देगा कि यह TB का bacteria same HIV के साथ भी यह होता है viral RNA को बिल्कुल amplify करके बता देगा तो यह क्या होता कि PCR को हम क्लिनिक में भी आजकल यूज करते हैं और अगर हमारे पास even DNA fingerprinting में भी यूज करते हैं कि अगर माली जे कि crime scene पे बहुत कम ही मुझे DNA मिला blood sample मिला नहीं जो victim है उसके हाथ में थोड़े से अगर माली जे की कोई किसी का murder करने आता तो अपने आपको तो product करेगा ही वो तो माली जे कोई मारने उसे आ रहा तो उसके उसने पकड़ लिया उसके hairs उसके हाथ में आ गया तो उस hairs को hairs को निकालेंगे और hair को निकालने के बाद देखेंगे कि hair में actually DNA का content बहुत ही कम होता है बहुत ही कम होता है तो इस hair को अब क्या करेंगे हम इस PCR से amplify करके और फिर हम DNA finger printing में use करेंगे तो आगे मैं DNA finger printing बताने वाला हूँ आगे वीडियो में तो वहां पे हम देख पाएंगे host के अंदर अपना foreign gene डाला और इसके अंदर से product हमने निकाल लिया तो इस product जो है वो बिलकुल raw है तो इस product को हम bio reactor में डालेंगे तो by the help of bio reactor, bio reactor basically two type का होता है that is a simple stir type of tank and a sprouted stir type of tank and this bio reactor is raw material are biologically converted into the specific product जो भी हमने raw material host से निकालेंगे उसे यह क्या करेगा specific product में convert करतेगा क्यों करेगा क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे optimum conditions होते हैं for achieving the desired product by providing the growth condition like temperature, pH, substrate, salt, vitamin, oxygen इस सारे इस machine के अंदर होते हैं जो कि जो हम host से निकालेंगे और उस host को directly वो product में convert करतेगा bio reactor तो आप अपने textbook से पर सकते हैं bio reactor इसमें कुछ जादा खास नहीं है और जो last step है recommendant DNA technique का that is called downstream processing downstream processing basically concerned for the separation and purification is called downstream process जो हमने bio reactor से separate करेंगे फिर अगर उसके अंदर impurities होगी तो इसे purify करेंगे that is called downstream process बहुत लंबा process होता है अगर माले जे कि मैंने insulin बनाया है और या कोई भी drugs बनाया है या कुछ भी चीज हमने बनाया है तो उसे क्या करेंगे कि preservative solution में store करके रखेंगे कि अब आचानक से उसे पूरा का पूरा हम एक साथ use नहीं कर सकते हैं तो उसे हम क्या करेंगे preservative solution में रखेंगे ताकि वह खराब ना हो जाए और अगर हमने कोई drug बनाया है कोई medicine बनाया है तो उसका clinical trial करेंगे या आप Mbps में बढ़ेंगे clinical trial कैसे होता है बहुत सारे stages होते हैं बट छोटा सा form में मैं बता देता हूँ कि अगर आपने drug बनाया है तो सबसे पहले तो मदब कि किसी animals पर करना होता है ठीक है और फिर animals की बाद पर करना होता है तो patient को माले जी कि आपने एक नया drug बनाया है जो कि fever को reduce कर रहा है परसितमोल के अलग कोई drug है तो इस सारे patient पर देखेंगे और देखेंगे कि fever इनका reduce हो रहा है नहीं हो रहा है क्या side effect है बहुत बड़ा process है यही है तो clinical trial बहुत important है अगर आपने कोई drugs बनाया है अंटिवाइटिक बनाया है या कोई vaccine बनाया है इस method से और quality control testing करते है कि क्या quality है इसका जो भी हमने product बनाया है तो बायो टेक्नोजी जो होता है एक बहुत बड़ा रोल है किसी भी छेतर में चाहे वो medicine हो या कोई भी हो medicine हम बहुत सारा इस बायो टेक्नोजी से बनाते हैं और अपने hospital में use करते हैं जैसे oxytocin अगर आपने सुना ह होगा कि oxytocin एक hormone है which is synthesized during the pregnancy और हम क्या करते है कि oxytocin का बहुत ज्यादा यूज करते हैं चाहिल बर्थ के टाइम में वर्शन में भी यूज करते हैं रिलैक्सिन आपने सुना होगा this relaxing is synthesized by the human female and it's helpful for the facilitate the childbirth अगर वो फैसलेट नहीं होता है तो हम रिलैक्सिन देते हैं यह भी relaxing हमारे downstream process हमारा पूरा बायो टेक्नॉजी से आता है insulin अभी हमने discuss किया है ऐसे बहुत सारे products जो है daily to daily use होते हो बायो टेक्नॉजी के वज़े से मिलता है तो इसी के साथ हमारा बायो टेक्नॉजी का जो series है वो खतम हो गया है and I hope कि आपको यह series बहुत पसंद आया होगा अगर मेरे पास फोड़ा time का problem है and इस video को please like करें क्योंकि बहुत ज्यादा मैं मेहनत करता हूं और आप like करेंगे तो मैं encourage रहूंगा और please share करें अपने friends को आप अपने friends को help कर सकते हैं और बहुत बहुत thanks आप लोगों का कि आपने इतना support मुझे दिया बहुत ही ज्यादा thanks सभी लोगों का और अगर आप first time viewer है पहली बार अगर आप देख रहे हैं तो please subscribe करें अगर अभी तक आपने subscribe नहीं किया है और इसके साथ एक bell का button है उसे जरूर दबाएं क्योंकि जब भी मैं video upload करूँगा तो आपको सबसे पहले वो मिले और thank you so much for the support thank you so much for the watching thank you so much